दीवान सिंह नेगी अहिंसात्मक सत्याग्रह के अग्रणी रहे तथा कुमाऊं में गांधी जी के द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए चुने गए। दीवान सिंह नेगी का जन्म 22 दिसंबर 1918 को गरुड़ जिला अल्मोड़ा वर्तमान बागेश्वर में हुआ था। इनके पिता का नाम चंद सिंह नेगी था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा स्थानीय विद्यालय से हुई तथा विवाह पार्वती नेगी से हुआ। राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत एक साहसी सैनिक की तरह देश की आज़ादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कांग्रेस के कार्यकर्ता के रूप में भी इन्होंने कार्य किए और कई बार जेल भी गए। सन 1941 को व्यक्तिगत सत्याग्रह में जुड़े, जिसकी वजह से एक वर्ष कैद की सजा हुई। 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने पर छह वर्ष कठोर कारावास तथा 200 रुपये जुर्माना तथा जुर्माना न देने पर अतिरिक्त एक वर्ष कठोर कारावास का दंड दिया गया। स्वतंत्रता के 25वें अवसर पर प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने इन्हें तामपत्र भेंट किया और वर्ष 25 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को इनका निधन बागेश्वर हो गया।